नमस्कार साथियों, मैं manish Binwal आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान का अध्याय 5 विधायिका, और आज है उसका लेक्चर नंबर 5। जानते हैं कि आज इस लेक्चर में हम लोगों को क्या पढ़ना है। आज का जो लेक्चर है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग बात करेंगे शक्तियों की। कौन सी शक्तियों की? कि लोकसभा के पास क्या शक्तियां हैं, और यहाँ पर शक्तियां होने का जो तात्पर्य होता है वो है कि उनके पास कौन-कौन सी ऐसी पावर्स हैं जो कि उनको स्पेशल है, उनको विशेष बनाती है, या आप कह सकते हैं कि एक तरीके से लोकसभा कहाँ कहाँ पर मुख्य कार्य करती हुई नजर आ रही है वो। फिर इसी प्रकार से जानेंगे राज्यसभा की शक्तियों को। फिर बात करेंगे राज्यसभा की जो विशेष शक्तियां हैं, कुछ स्पेशल पावर्स राज्यसभा को है और कुछ ही स्पेशल पावर लोकसभा को है। देखिए, जो शक्ति लोकसभा के पास है कहीं ना कहीं वो शक्ति राज्यसभा के पास भी है, परंतु जो विशेष शक्ति राज्यसभा के पास है वो लोकसभा के पास नहीं है, और जो लोकसभा के पास विशेष शक्ति है वो राज्यसभा के पास नहीं है। चलिए शुरू करते हैं आज के लेक्चर। लोकसभा की शक्तियां संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती है। अब देखिए, अपन लोगों ने पहले आप लोगों ने पढ़ चुके हैं और क्लास टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, और जो हमारा अध्याय 7 आएगा संघवाद फेडरलिज्म, उसमें भी हम लोग पढ़ेंगे। जो विधायी पावर है, जो विधायी अधिकार है, विधायी अधिकार का मतलब हो गया कि कानून बनाने वाले जो अधिकार है उन अधिकारों को भारतीय संविधान ने केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में बांटा है। जब केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में कानून बनाने वाले अधिकारों को बांट दिया जाता है तो उस देश को संघवाद कहते हैं या संघीय शासन व्यवस्था वाला देश कहते हैं। तो विधायी अधिकारों को बांटा गया, तीन सूचियां, तीन लिस्ट हमारे संविधान में बनाई गई है। जो पहली सूची बनाई गई है वो है संघ सूची। संघ सूची का मतलब ये हो गया कि इसमें जितने भी मैटर डले हुए हैं, इसमें जितने भी मुद्दे हैं, उन सब पे कानून कौन बनाएगा? केंद्र सरकार कानून बनाएगी। केंद्र सरकार के कानून बनाने का मतलब क्या है? संसद कानून बनाएगी। तो संघ सूची में जितने भी मुद्दे हैं उनमें कौन कानून बनाएगा? केंद्र सरकार कानून बनाएगी। फिर दूसरी है राज्य सूची। राज्य सूची, अब राज्य सूची में कौन कानून बनाएगा? राज्य सरकार कानून बनाएगी। राज्य सरकार के कानून बनाने का तात्पर्य या अर्थ यहाँ पर यह होता है बच्चों कि जो राज्य का विधानमंडल है वो कानून बनाता है। संघ सूची में केंद्र सरकार कानून बनाती है, मतलब देश का संसद कानून बनाएगा। अब हम केंद्र सरकार क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो विधेयक है, जो बिल है, वो तो तैयार केंद्र सरकार ही करेगी, वही लेकर के जाएंगे। और हम लोगों ने देखा था कि सरकारी और गैर सरकारी सदस्य सभी बिल रख सकते हैं, परंतु गैर सरकारी या जो निजी सदस्य है, प्राइवेट मेंबर है, उसका बिल का कानून बनना, विधेयक का विधि बनना कहीं ना कहीं ना के बराबर होता है, बहुत ही ज्यादा इंपॉसिबल होता है। तो केंद्र सरकार इसलिए कहते हैं क्योंकि विधेयक वही तैयार कर रहे हैं। यहां पे राज्य सरकार क्यों कह रहे हैं? क्योंकि राज्य सरकार विधेयक तैयार कर रही है, फिर वो विधानसभा में रखती है। समवर्ती सूची में दोनों को पावर दी गई है।
समवर्ती सूची में दोनों को कहा गया है कि भाई केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी कानून बना सकता है, केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी कानून बना सकता है। परंतु मान लीजिए किसी राज्य में कोई राज्य सरकार ने कोई कानून बनाया किसी मुद्दे पर और केंद्र सरकार ने भी कोई कानून बनाया उस मुद्दे पर, अब मान लीजिए दोनों में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, झगड़ा चल रहा है, तो केंद्र सरकार का जो कानून होगा वो हम लोग मानेंगे। या मान लीजिए स्टेट ए और स्टेट बी, इन्होंने दो कानून बनाए, इन दोनों में कोई विवाद है तो हम केंद्र का कानून मानेंगे। मतलब यहाँ पे दोनों कानून बना सकते हैं, परंतु अगर कोई झगड़ा, कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है तो हम केंद्र सरकार के बनाए हुए कानून को मानेंगे। तीन सूचियों में बांटा गया, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। अब जो मुद्दे इन तीनों सूचियों में नहीं आए वो आते हैं अवशिष्ट। उनको हम लोग क्या कहते हैं? अवशिष्ट। अवशिष्ट का मतलब हो जाता है रेजिड्यूरी। अवशिष्ट शक्तियां या रेजिड्यूरी पावर्स। अवशिष्ट शक्तियों का मतलब हो जाता है जो तीनों में नहीं आई। अवशिष्ट का मतलब जो बची बाकी हुई है, जो अभी बाकी रह गई वो तीनों में नहीं जोड़ी, ठीक है, वो ना संघ में आई, ना राज्य में आई, ना समवर्ती में आई, अब वो अवशिष्ट रह गई, वो बाकी रह गई। तो बाकी पे भी जो कानून बना सकता है, कौन बना सकता है? केंद्र सरकार कानून बना सकता है, केंद्र सरकार कानून बना सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाना किसका काम है? लोकसभा का काम है। तो लोकसभा क्या करती है? संघ सूची और समवर्ती सूची में जो विषय है उन पर कानून बनाती है। आप लोगों के लिए आज का जो होमवर्क है वो ये होमवर्क रहेगा, आप लोग मुझे बताएंगे कि आज के मौजूदा दौर में संघ सूची में कितने विषय हैं, राज्य सूची में कितने विषय हैं और समवर्ती सूची में कितने विषय हैं। अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको गूगल पे मिल जाएगा, आप किसी किताब में से सर्च करेंगे तो किताब में भी मिल जाएगा, और फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। धन विधेयकों और सामान्य विधेयकों को प्रस्तुत और पारित करती है। अब ये धन विधेयक और सामान्य विधेयक, विधेयक का मतलब बिल है और बिल का मतलब अपना प्रारूप है, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि ड्राफ्ट है, एक प्रारूप है, और सामान्य प्रारूप। अब ये प्रारूप या सामान्य बिल ये क्या होते हैं, इनको अभी मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड पे बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा। प्रस्तुत करती है और पारित करती है, ये भी समझेंगे। कर प्रस्तावों, बजट, वार्षिक वित्तीय वक्तव्यों को स्वीकृति देती है, ये भी मैं भी समझाऊंगा। एक बार आगे आ जाइए, फिर वापस इस स्लाइड पर आएंगे। जब हम लोग बात करते हैं सामान्य विधेयक की, सामान्य या हम इसे साधारण विधेयक भी कहते हैं और इंग्लिश में इसे कहा जाता है बच्चों ऑर्डिनरी बिल। क्या कहा जाएगा? Ordinary bill. सामान्य और साधारण विधेयक इंग्लिश में क्या कहेंगे? Ordinary bill. Okay. और दूसरी तरफ जो है वो है बच्चों धन विधेयक, या जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं मनी बिल, पैसा ही पैसा, मनी बिल। अब देखिए, अब एक एक पर थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि क्या-क्या प्रावधान इनमें है।
आप लोगों को मैंने ये बात बताई है कि जब भी सरकार एक विधेयक को तैयार करती है, एक बिल को तैयार करती है, वो लोकसभा में या राज्यसभा में रखती है। पहले चाहे लोकसभा में रखो चाहे राज्यसभा में रखो, और लोकसभा में रखा है तो वो वहां से पास होगा, फिर राज्यसभा में जाएगा और फिर राष्ट्रपति जी के पास जाएगा। राज्यसभा में रखा है तो वो लोकसभा में जाएगा और फिर राष्ट्रपति जी के पास जाएगा। दोनों सदनों में जाना जरूरी है। अब ऑर्डिनरी बिल में क्या है कि जो सरकार है वो चाहे तो लोकसभा में भी पहले रख सकती है या राज्यसभा में भी रख सकती है, लोकसभा में भी रख सकती है और राज्यसभा में भी रख सकती है। परंतु अगर कोई धन विधेयक होगा, कोई मनी बिल होगा, तो उसको आप राज्यसभा में नहीं रख सकते, उसको आपको पहले लोकसभा में ही रखना होगा। पहले आप जो साधारण बिल होते हैं उनको लोकसभा में ले जाओ चाहे राज्यसभा में ले जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर मनी बिल धन विधेयक तो कहां जाएंगे, लोकसभा में जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे सर ये ऑर्डिनरी बिल क्या है और मनी बिल क्या है, पहले ये तो बताओ। मनी बिल जहां पर धन की बात करी गई हो, भाई इतना टैक्स लगाएंगे, इतना कम करेंगे, इतना पैसा हम लोगों को निकालना है, इतना हमें ये करना है, ठीक है, ये सारी जो काम है, जितना भी धन से जुड़ा हुआ काम है वो इसमें आ जाता है। इसमें बजट जो आएगा वो धन विधेयक में आ जाता है। उसके अलावा जितने भी कानून, जितने भी नियम कायदे होते हैं वो सारे के सारे ऑर्डिनरी बिल या सामान्य विधेयक होते हैं। इनके अलावा एक और होते हैं संवैधानिक संशोधन विधेयक उनका कहा जाता है। तो संवैधानिक संशोधन विधेयक में भी क्या है, सारे के सारे ये जो सामान्य वाले अधिकार हैं वो सारे के सारे होते हैं, पर धन विधेयक में लोकसभा को थोड़ा सा स्पेशल पावर मिल जाती है। तो यहाँ पे जो ऑर्डिनरी बिल है वो आप लोकसभा में भी रख सकते हो, राज्यसभा में भी रख सकते हो, परंतु जो धन विधेयक है वो आपको पहले लोकसभा में ही रखना होगा। दूसरी बात यहाँ पर यह है, जब भी आप धन विधेयक लेकर के आते हो तो आपको राष्ट्रपति जी से परमिशन लेकर के आना होता है। मतलब एक तरीके से लोकसभा में सरकार नहीं रख रही है, राष्ट्रपति जी रख रहे हैं, तो मतलब राष्ट्रपति द्वारा प्रस्तुत या राष्ट्रपति द्वारा परमिशन मिलनी चाहिए, तो राष्ट्रपति द्वारा परमिशन मिलनी चाहिए। और यहां पर पहले कुछ भी नहीं करना पड़ता, सरकार ने बनाया वो लोकसभा में रखे, राज्यसभा में रखे और फिर साइन कराने के लिए ले जाए। परंतु यहाँ पर पहले राष्ट्रपति जी उसको प्रस्तुत करवाएंगे, फिर लोकसभा में जाएगा, फिर राज्यसभा का भी मैं आपको बताऊंगा क्या सीन है इसमें, ठीक है, और फिर वापस राष्ट्रपति जी के पास जाकर के साइन होकर के वो फाइनली मान लिया जाता है। तीसरा इसमें मुद्दा यह है कि राज्यसभा के जो सुझाव होंगे, राज्यसभा के जो सुझाव हैं उन पर विचार किया जाएगा। राज्यसभा के सुझाव को विचार करा जाएगा कि हाँ भैया राज्यसभा ने ये सुझाव दिए हैं, इसमें सुधार होने चाहिए, उन सुधारों पे बात होगी, उन सुधारों को ध्यान में करा जाएगा। और राज्यसभा जब, जब तक पास नहीं करता है वो कानून नहीं बन सकता, मतलब वो राष्ट्रपति जी के पास नहीं जा सकता। परंतु यहां पर राज्यसभा कोई सुझाव दे सकती है, परंतु लोकसभा बाउंडेड नहीं है, बाध्य नहीं है कि वो सुझाव माने। मतलब धन विधेयक में लोकसभा का जो सुझाव है वो बिल्कुल ना के बराबर, कोई इंपॉर्टेंस नहीं। यहां पर राज्यसभा के पास या किसी भी सदन के पास छह महीने तक बिल को रोकने की स्थिति है, वो छह महीने तक बिल को रोक करके रख सकता है कि हाँ भैया ठीक है, डिस्कस कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, डिस्कशन चल रहा है, छह महीने तक रोक सकता है। परंतु यहां पर लोकसभा में पेश होगा और राज्यसभा के पास सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन का समय, चौदह दिन में आपको वो बिल लौटाना ही पड़ेगा। चौदह दिन से ज्यादा नहीं रख सकते आप, चौदह दिन में लौटाना पड़ेगा। चौदह दिन में आपके कोई सुझाव है तो आप बता दो, और उन सुझाव को भी लोकसभा माने तो माने, नहीं तो नहीं मानेगी। ओके, तो छह महीने और वहां पर चौदह दिन। यहां पर जो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं उनको प्रमाणित नहीं करना पड़ता कि हाँ भैया ये विधेयक है, उनको प्रमाणित करना नहीं पड़ता। परंतु यहाँ पर धन विधेयक को प्रमाणित कर करके भेजना पड़ता है कि हाँ ये धन विधेयक है और मैं राज्यसभा में भेजता हूं, ठीक है, तो प्रमाणित करना होता है। इसके अलावा इसको छह महीने तक रखा जा रहा है, उसको सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन के लिए रखा जा रहा है, तो यहां पर संयुक्त बैठक के पूरे पूरे चांसेस हैं। संयुक्त बैठक ज्वाइंट सेशन में आपको बता चुका हूं, संयुक्त बैठक के चांसेस हैं, होंगे बिल्कुल। और संयुक्त बैठक में कौन जीतेगा? लोकसभा ही जीतेगी। और परंतु यहाँ पे जो संयुक्त बैठक के हैं वो बिल्कुल भी चांसेस नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपको चौदह दिन में वो वापस आपको लौटाना पड़ेगा। अब जब वापस लौटाना है, आपके सुझाव भी नहीं माने जाएंगे, तो संयुक्त बैठक होने का चांस ही नहीं, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक और आप इसमें डिफरेंस देख लीजिएगा कि ये वाला जो बिल है, साधारण जो बिल है, वो सरकारी या निजी सदस्य दोनों में से कोई भी रख सकता है। सरकारी या निजी सदस्य दोनों में से कोई भी रख सकता है। सरकारी का मतलब क्या हो गया, जो मंत्री हो, मंत्री हो वो, और निजी सदस्य का मतलब यह है कि जितने भी मंत्री है उन मंत्रियों के अलावा लोकसभा राज्यसभा में जो भी व्यक्ति बैठे हुए हैं वो सारे निजी सदस्य हैं, वो बिल रख सकते हैं। सरकारी या निजी सदस्य, परंतु लोकसभा में ये जो रखा जाएगा वो सरकारी द्वारा ही रखा जाएगा, मतलब मंत्री द्वारा ही रखा जाता है, जो वित्त मंत्री होता है वही रखता है। तो ये मुख्यतः सामान्य साधारण विधेयक या धन विधेयक में अंतर होते हैं। अब एक बार अपन पीछे वाली स्लाइड में वापस आ जाते हैं। कर प्रस्ताव, कर प्रस्ताव मतलब टैक्स को लेकर के, वही ये टैक्स और टैक्स कितने प्रकार के होते हैं सब कुछ मैं आपको लास्ट लेक्चर में समझाया। बजट या बजट को जो, अ, संविधान में जो शब्द इस्तेमाल करा गया है वो करा गया है वार्षिक वित्तीय वक्तव्य। इसको इंग्लिश में कहा जाता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। क्या कहा जाता है? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। तो बजट या एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को स्वीकृति देती है, स्वीकृति मतलब स्वीकार करती है कि हाँ भैया हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये सही है। और धन विधेयक और सामान्य विधेयकों को क्या करेगी, प्रस्तुत करेंगी। तो लोकसभा में सामान्य विधेयक तो लोकसभा में प्रस्तुत हो सकता है, मतलब पहले आ सकता है, और, अ, राज्यसभा में भी जा सकता है। परंतु धन विधेयक तो सिर्फ और सिर्फ पहले लोकसभा में प्रस्तुत होगा और फिर वो वहां से पारित भी होगा, मतलब पास भी उसको कराया जाएगा।
प्रश्न पूछकर, पूरक प्रश्न पूछकर, प्रस्ताव लाकर अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से कार्यपालिका को नियंत्रित करती है। देखिए आप प्रश्न पूछ करके, ठीक है, ये लोग प्रश्न पूछ सकते हैं, लोकसभा में मंत्रियों से सवाल पूछ सकते हैं, ये कैसा हुआ, इस पर आप हमें जवाब दे, ऐसा। फिर जब मंत्री ने जवाब दिया है, फिर से प्रश्न पूछ सकते हैं, उस जवाब के ऊपर फिर से सवाल पूछ सकते हैं, कोई प्रस्ताव ला सकते हैं, कोई रिजोल्यूशन ला सकते हैं, जैसे कि एक उदाहरण अविश्वास प्रस्ताव, ठीक है, तो प्रस्ताव भी बहुत अनेकों प्रकार के होते हैं, तो वो प्रस्ताव ला करके वो रिजोल्यूशन लाएंगे और कहेंगे कि सरकार पर हमें विश्वास नहीं है, सरकार ये जो काम कर रही है वो सही से नहीं कर रही है। तो इनके माध्यम से वो क्या कर रहे हैं, कार्यपालिका को नियंत्रित कर रहे हैं, कंट्रोल करने का काम कर रहे हैं। संविधान में संशोधन करती है तो संविधान में संशोधन कर सकती है। आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति देती है। देखिए अब आपातकाल की घोषणा, जो आपातकाल की घोषणा हम लोग पढ़ चुके हैं पहले के लेक्चर्स में भी, पहले के चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। आपातकाल इमरजेंसी का प्रोविजन भारत के संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक करा हुआ है। जब राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, नेशनल इमरजेंसी जब लगती है, तो नेशनल इमरजेंसी जो लगाई जाती है वो राष्ट्रपति जी के द्वारा लगाई जाती है, परंतु राष्ट्रपति जी मंत्रिमंडल के कहने पर लगाते हैं, परंतु अब उसको अप्रूवल देना जरूरी है संसद के द्वारा। तो संसद को जिस दिन, जैसे मान लीजिए कि इस एक तारीख को, इस एक तारीख को क्या लगी है, आपातकाल लगी है, तो इसके एक महीने के भीतर भीतर, इस एक महीने के भीतर भीतर, जैसे कि अपन उदाहरण ले लेते हैं, 25 जून 1975 को आपातकाल लगा था, तो अब 25 जुलाई 1975 तक, 25 जुलाई 1975 तक इस एक महीने के अंदर अंदर लोकसभा और राज्यसभा साधारण बहुमत से, साधारण बहुमत से उस आपातकाल को स्वीकार करे कि हाँ भैया ये जो आपातकाल लगाया गया वो ठीक है, एक महीने के अंदर अंदर। और जब उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा तो आपातकाल की जो वैलिडिटी रहेगी वो कितने दिनों की रहेगी, छह महीने तक की। मतलब एक बार संसद ने स्वीकार कर लिया मतलब वो छह महीने के लिए। अब अगर उसको और आगे बढ़ाना है तो फिर उसकी वैलिडिटी आप बढ़ा सकते हो, मतलब फिर से क्या करवाओ, स्वीकार करवाओ लोकसभा से और राज्यसभा से आप स्वीकार कराओ। और अगर मान लीजिए कि ऐसे समय में आपातकाल लगाया गया है जब लोकसभा भंग हो चुकी है, मतलब उनके चुनाव होने वाले हो या चुनाव की घोषणा हो चुकी हो, तो फिर राज्यसभा के पास पावर रहेगी कि वो आपातकाल को क्या करे, वेरीफाइड करे, अप्रूव करे कि हाँ आपातकाल सही है, परंतु वहां पर दो बटा तीन प्रेजेंट एंड वोटिंग जितने उपलब्ध है उनमें से दो बटा तीन लोग क्या करें, वोट करके उसको पास कराए, तो भी वो आपातकाल मान लिया जाएगा। वो भी छह महीने के लिए माना जाएगा और छह महीने के बाद वापस एक्सटेंड होता है। तो आपातकाल जो लगता है उसको स्वीकृति देने का काम भी संसद करती है, तो उसमें लोकसभा का भी अपना योगदान है। और एक बात ध्यान रखिएगा कि आपातकाल को हटाने के लिए संसद से कोई अप्रूवल नहीं चाहिए, राष्ट्रपति जी अनाउंसमेंट कर देंगे, लेटर जारी कर देंगे और जारी होते ही राष्ट्रपति जी के द्वारा जो आपातकाल है वो हटा दी जाएगी।
राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव करती है तथा उन्हें और सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटा सकती है। तो हम लोगों ने देखा है कि राष्ट्रपति जी के चुनाव में लोकसभा के निर्वाचित जो सदस्य होते हैं वो वोटिंग करते हैं और उपराष्ट्रपति जी के चुनाव में 545 के 545 लोग वोट करते हैं। राष्ट्रपति जी को हटाने में 545 के 545 लोग वोट करते हैं। तो चुनाव में वोट करते हैं, सर्वोच्च न्यायालय और जो उच्च न्यायालय हैं उनके न्यायाधीशों को हटा भी सकते हैं। समिति और आयोगों का गठन करती है और उनके प्रतिवेदनों पर विचार करती है। देखिए समिति और आयोग, ठीक है, अब लोकसभा और राज्यसभा क्या करती है, कुछ समितियाँ बना देती है, कुछ कमेटियाँ बना देती है, कुछ स्पेशल काम करने के लिए भाई ये समिति, ये समिति, ये समिति। फिर उन समितियों का प्रतिवेदन आता है। प्रतिवेदनों का मतलब क्या होता है, उनकी रिपोर्ट्स आती है कि भैया हमने पूरा ये स्टडी करा है और इस स्टडी के अनुसार ये काम होना चाहिए। फिर उस पर चर्चा करती है, उस पर विचार विमर्श करती है। ये सारी लोकसभा की शक्तियाँ थी और ऑलमोस्ट जो उनके पास है वो राज्यसभा के पास भी है। तो आइए जानते हैं राज्यसभा की शक्तियाँ। सामान्य विधेयकों पर विचार कर उन्हें पारित करती है और धन विधेयकों में संशोधन प्रस्तावित करती है। सामान्य विधेयकों पर विचार कर उन्हें पारित करती है। तो देखिए मैंने क्या कहा, सामान्य विधेयकों को प्रस्तावित भी किया जा सकता है, मतलब वो राज्यसभा में रखे भी जा सकते हैं और उनको पारित भी करेगी राज्यसभा। राज्यसभा अगर पारित नहीं करेगी तो वो राष्ट्रपति जी के पास नहीं जाएगा, और अगर छह महीने तक पारित नहीं करा तो संयुक्त बैठक होगी, ज्वाइंट सेशन होगा, डेडलॉक लग जाएगा कि बिल पास ही नहीं हो रहा है, फिर संयुक्त बैठक बुलाई जाएगी। तो सामान्य विधेयक को पारित कर सकती है विचार करके कि हाँ भाई ठीक है, बहुत बढ़िया, पास कर दो, आगे बढ़ा दो। धन विधेयकों में संशोधन प्रस्तावित कर सकती है। प्रस्तावित का मतलब क्या होता है, देखो प्रस्तावित का मतलब एक तरीके से अपन ये कह सकते हैं प्रपोजल है, ठीक है, प्रपोजल है भाई। प्रपोजल का मतलब ऐसा, हम जब किसी के पास कुछ प्रपोजल रखते हैं, प्लीज यार मेरी ये बात मान लो यार, प्रस्तावित रखा है कि प्रस्ताव हाँ ऐसा करिए, तो अभी यहाँ पे धन विधेयकों में संशोधन प्रस्तावित करा है, ये लोग उसको पूरा बदलवा नहीं सकते, चेंज नहीं कर सकते। राज्यसभा बिल्कुल भी धन विधेयक को लेकर के सारी की सारी शक्तियाँ किसके पास है, लोकसभा के पास है, और धन विधेयक को हद मार के चौदह दिन से ज्यादा रोक नहीं सकते, चौदह दिन लास्ट वैलिडिटी इनके पास। संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है तो बिल्कुल सामान्य विधेयक और संवैधानिक संशोधन, इन दोनों में तो लोकसभा राज्यसभा के पास बराबर शक्तियाँ हैं, सिर्फ और सिर्फ धन विधेयक के पास ही में ही लोकसभा के पास ज्यादा शक्तियाँ हैं। प्रश्न पूछकर तथा संकल्प और प्रस्ताव प्रस्तुत करके कार्यपालिका पर नियंत्रित करती है। तो प्रश्न पूछ लेंगी, पूरक प्रश्न पूछ लेंगी, कोई संकल्प कोई प्रस्ताव प्रस्तुत कर करके क्या करेगी, कार्यपालिका को नियंत्रित करेगी। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव में भागीदारी करती है तथा उन्हें और सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटा सकती है। तो राष्ट्रपति जी के में भी क्या होता है, वोटिंग करते हैं, जो 233 सदस्य हैं निर्वाचित वो वोटिंग करेंगे और हटाने में 245। उपराष्ट्रपति जी में पूरे वोट, लोग वोटिंग करेंगे 245 और हटाने में तो उपराष्ट्रपति जी के में राज्यसभा का ही योगदान होता है।
और सर्वोत्तम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी ये हटा सकती है। उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल राज्यसभा में ही लाया जा सकता है, क्योंकि उपराष्ट्रपति जी क्या हैं, राज्यसभा के पदेन सभापति है। जो उपराष्ट्रपति बनेगा वो राज्यसभा का सभापति बन जाएगा। जब आपको जिम्मेदारी ही राज्यसभा की दी गई है तो आपको हटाने का जो प्रोसीजर है वो भी कहां से होगा, राज्यसभा से ही होगा। तो जो प्रस्ताव ला सकते हैं कि हमें उपराष्ट्रपति जी को हटाना है, तो वो प्रस्ताव, वो शुरुआत जो कर सकते हैं वो राज्यसभा वाले ही कर सकते हैं, लोकसभा वाले नहीं। यह संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दे सकती है। अब यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता रहा हूं, ये विशेष शक्तियों में पढ़ेंगे। अब भी जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा संघ सूची, फिर पढ़ा राज्य सूची और फिर है समवर्ती सूची। तीन सूचियों के बारे में अभी हम लोगों ने पढ़ा, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची पे केंद्र सरकार बना रही है, राज्य सूची पे राज्य सरकार बना रही है। अब मान लीजिए कि राज्य सरकार जो कानून बना रही है उस राज्य सूची में जितने मुद्दे लिखे हुए हैं, केंद्र को यह लगता है कि नहीं नहीं भैया ये मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इस पे तो केंद्र को ही कानून बनाना चाहिए। अगर राज्य के किसी भी उस लिस्ट में से किसी भी मुद्दे को संघ सूची में या समवर्ती सूची में अगर डालना हो तो वो पावर किसके पास है, राज्यसभा के पास है। राज्यसभा को क्यों दी गई है? क्योंकि राज्य किसका प्रतिनिधित्व कर रहा है, राज्यों का प्रतिनिधित्व कर रहा है। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व कर रही है, इसलिए तो हम लोग कह रहे हैं काउंसिल ऑफ स्टेट, राज्यसभा। और राज्यों के जो विधायक है वही तो चुन करके भेज रहे हैं, तो वो राज्यों का प्रतिनिधित्व कर रही है। और जब वो राज्यों का प्रतिनिधित्व कर रही है तो हाँ भैया ये मुद्दा राज्यों सूची से हमें संघ सूची में डाल देना चाहिए, बेहतर रहेगा। तो उसमें जो मुख्य पावर है वो किसके पास है, राज्यसभा के पास रहेगी। और कौन से आर्टिकल के तहत है, आर्टिकल दो सौ उनचास, टू फोर नाइन के तहत है। अब राज्यसभा की विशेष शक्तियां, स्पेशल पावर्स कौन कौन सी इनके पास। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था है, ये बात ही अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि राज्यसभा क्या है, राज्यों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था है, ठीक है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट्स, स्टेट्स को वहां पे दर्शाएगी। स्टेट की देखिए, राज्यसभा के जब भी चुनाव होते हैं तो उस राज्य को निर्वाचन क्षेत्रों में नहीं बांटा गया है, निर्वाचन क्षेत्रों में नहीं बांटा गया है। अगर फॉर एग्जांपल यूपी से इकतीस सांसद राज्यसभा में जा रहे हैं तो वो इकतीस के इकतीस यूपी के सांसद हैं राज्यसभा से। वो विशेष करके कोई लखनऊ का, प्रयागराज का, कानपुर का, आगरा का ऐसा नहीं है जैसा कि लोकसभा में हो रहा है, जैसा कि लोकसभा में हो रहा है, राज्यसभा में ऐसा नहीं है। वो किसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, राज्य का प्रतिनिधित्व। राज्य की जो भी समस्या होंगे वो इकतीस के इकतीस लोग बता सकते हैं। तो जो राज्यसभा है वो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। इसका उद्देश्य राज्य के हितों और शक्तियों का संरक्षण है। अब इनका मुख्य उद्देश्य, इनका मुख्य ऑब्जेक्टिव क्या है? इनका मुख्य उद्देश्य राज्य के हितों, जो भी राज्यों की शक्तियां हैं, राज्य के पास जो हित है, उनके इंटरेस्ट है, मतलब राज्यों को किसी भी आधार पर कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए। ये इस प्रकार की व्यवस्था इसलिए भी करी गई है कि संघवाद बना रहे, संघवाद क्या होता है? जहां पर केंद्र और राज्य सरकारें हों और उनके पास अपनी अपनी शक्तियां हों, उसे हम लोग क्या कहते हैं? संघवाद कहते हैं। अगर इस प्रकार की व्यवस्थाएं नहीं करी गई तो जो केंद्र है वो क्या हो जाएगा? शक्तिशाली हो जाएगा और हो सकता है राज्य सरकारों को मनमाने ढंग से भंग कर दे, उनको हटा दे या राज्य सरकारों को सही तरीके से काम ना करने दे। तो इसलिए क्या इस प्रकार की व्यवस्था करी गई है कि राज्यसभा हो और वो राज्य के हितों या शक्तियों का संरक्षण करे, मतलब राज्य के जो कुछ पावर्स है उन पावर्स को बचा करके रखे, उनके फायदे की जो बात है वो राज्यसभा में करे, उनका प्रतिनिधित्व वहां पे करे, उनको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। परंतु, परंतु देखिए, इसलिए राज्य के हितों को प्रभावित करने वाला प्रत्येक मुद्दा इसकी सहमति और स्वीकृति के लिए भेजा जाता है, ठीक है। परंतु मैं इसलिए कह रहा था, यहाँ पर राज्य के जितने भी हित हैं, राज्यों के हितों पर ध्यान नहीं जाता, सांसदों का जो ध्यान है वो पार्टियों पे रहता है, दल, क्योंकि उनको जिता करके जो भेज रहे हैं वो पार्टी भेज रही है। अब पार्टी भेज रही है तो वो पूरा का पूरा फोकस यही करते हैं कि नहीं, नहीं पार्टी का कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। राज्य राज्य की बात अलग है, पार्टी का नुकसान नहीं होना चाहिए। तो राज्यों का सच में प्रतिनिधित्व नहीं कर पा रहे हैं लोग। राज्य के हितों को प्रभावित करने वाला प्रत्येक मुद्दा, अब राज्यों के हितों को, हितों का मतलब हमेशा ये होता है कि इंटरेस्ट, हमारे लिए जो हितकारी हो, तो अब जो राज्यों के लिए फायदेमंद जो हो उन हितों को जो भी कोई भी मुद्दा प्रभावित करेगा तो उन सबकी सहमति आपको स्वीकृति कहां से लेनी पड़ेगी? राज्यसभा से लेनी पड़ेगी। उनकी सहमति और स्वीकृति के लिए आपको राज्यसभा में उस चीज को भेजना पड़ेगा और राज्यसभा ही उनको बताएगी कि हाँ भैया ये इन राज्यों के लिए सही नहीं है और हम इस बात को एक्सेप्ट नहीं करते। उदाहरण के लिए यदि केंद्र सरकार राज्य सूची के किसी विषय जिस पर केवल राज्य की विधानसभा कानून बना सकती है को राष्ट्रीय हित में संघीय सूची या समवर्ती सूची में हस्तांतरित करना चाहे तो उसमें राज्यसभा की स्वीकृति आवश्यक है। जैसा कि मैंने आपको बताया आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत कि अगर कभी भी केंद्र सरकार मतलब देश की संसद चाहती है कि कोई भी राज्य सूची का मुद्दा हो जिन पे क्या है सिर्फ और सिर्फ राज्य की विधानसभा कानून बना सकती है, उनको राष्ट्र हित में देश के फायदे, देश की भलाई के लिए, देश के फायदे के लिए अगर संघीय सूची या समवर्ती सूची में हस्तांतरित करना पड़े, ट्रांसफर अगर करना पड़े तो क्या होगा, राज्यसभा की आपको स्वीकृति लेनी पड़ेगी, क्योंकि राज्यों का प्रतिनिधित्व केंद्र में कौन कर रहा है, राज्यसभा कर रही है। तो राज्यसभा अगर बोल देगी तो फिर आप कर सकते हो, क्योंकि वो उन्हीं राज्यों से चुनकर के आ रहे हैं, उन्हीं राज्यों की विधानसभाओं से चुनकर कर आ रहे हैं। इस प्रावधान से राज्यसभा की शक्ति बढ़ती है, ठीक है। अब इस प्रावधान से राज्यसभा की काफी शक्ति बढ़ गई है। लेकिन अनुभव के आधार पर तो यही लगता है कि राज्यसभा के सदस्य अपने राज्यों से अधिक अपने अपने दलों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि वो राज्य का नहीं बल्कि अपने दलों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, उन स्टेट्स की चिंता नहीं कर रहे बल्कि वो अपने जो पार्टी है उसके हिसाब से चल रहे हैं, वो राज्य के हिसाब से नहीं चल रहे, वो पार्टी के हिसाब से चलते हैं कि पार्टी के बड़े लीडर्स क्या कह रहे हैं और जैसा पार्टी चाहती है वो उसी अनुसार क्या है अपना काम करते हैं। अब आते हैं लोकसभा की विशेष शक्तियां कि लोकसभा के पास कौन सी विशेष शक्तियां हैं, स्पेशल पावर्स कौन सी है। और आप देखेंगे कि लोकसभा के पास कुछ ज्यादा ही पावर्स हैं।
केवल लोकसभा में ही धन विधेयक प्रस्तुत किया जा सकते हैं और वहीं उसे संशोधित या अस्वीकृत कर सकती है। तो देखिए, लोकसभा में ही धन विधेयक प्रस्तुत हो सकता है। मैंने क्या बताया आपको, सामान्य विधेयक या साधारण विधेयक जिसे हम लोग कहते हैं, साधारण विधेयक और धन विधेयक में मैंने आपको पूरा अंतर समझा दिया। धन विधेयक क्या है, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में तो प्रस्तुत हो सकता है, प्रेजेंट करा जाएगा, वो राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं होगा, वो लोकसभा में ही प्रस्तुत होगा। और उसे लोकसभा में प्रस्तुत करने के बाद लोकसभा ही उसे संशोधित कर सकती है, मतलब उसमें कोई बदलाव करना हो तो बदलाव कर सकती है, और उसे अस्वीकृत करना हो, ठीक है, मना करना हो तो भी लोकसभा ही मना कर सकती है, राज्यसभा का कोई भी रोल नहीं है। और दूसरी एक और बात मैं आपको बताता हूं, जनरली इसमें जो आता है, आप बजट की बात कर लीजिए, और जब बजट या कोई भी धन विधेयक आता है तो राष्ट्रपति जी के द्वारा आता है। अब एक थोड़ा सा यह भी मुद्दा रहता है, राष्ट्रपति जी ने भेजा है, अब यार देश का सर्वोच्च पद पे बैठा हुआ व्यक्ति आपके पास कुछ भेज रहा है तो बड़ी बात है ना। मैंने क्या कहा था कार्यपालिका वाले में, राष्ट्रपति जी के पास चाहे कुछ भी शक्तियां ना हो, पर उनका पद ही हमने इतना गौरवान्वित बना दिया कि अगर वो कुछ बोल दे या वो कुछ कह दे, कुछ कर दे तो वो बहुत बड़ी बात है, वो पूरी दुनिया को हिला सकती है वो बात। इतना उस पोस्ट में पावर है कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद पे बैठा हुआ व्यक्ति अगर कुछ कह रहा है तो वो बहुत ही बड़ी बात है, वो बहुत ही बड़ी बात है। और वो व्यक्ति वह व्यक्ति है जिसको देश के संविधान की, देश के कानून की, देश की जनता की बहुत ही अच्छे से जानकारी है। अब जब राष्ट्रपति जी ने उस धन विधेयक को भेजा कि भाई मैं भेज रहा हूं, पास ही करना है, पास ही करना, उसको रोकना मत, फालतू का धन विधेयकों में लड़ाई नहीं होनी चाहिए, भेज देना। तो राष्ट्रपति जी भेज रहे हैं तो वो एक तरीके से ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं पहले ही वो पास भी हो ही जाता है। मंत्रिपरिषद केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, राज्यसभा के प्रति नहीं। तो अब धन विधेयक को लेकर के, धन विधेयक को लेकर के जो मंत्रिपरिषद है उनको सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में जवाब देना है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, लोकसभा को ही बताएंगे कि हाँ भैया हम ये जोड़ रहे हैं इसलिए जोड़ रहे हैं, इतना कर बढ़ाया है इसलिए बढ़ाया है, इतनी जो इनकम हमारी होगी वो ऐसे होगी और इतना जो खर्चा होगा वो हमारा ऐसे होगा। राज्यसभा के प्रति नहीं, उनको राज्यसभा में बिल्कुल भी जवाब नहीं देना है। अतः राज्यसभा सरकार की आलोचना तो कर सकती है पर उसे हटा नहीं सकती, ठीक है। तो वो राज्य सरकार की क्या है, राज्यसभा सरकार की आलोचना तो कर सकती है, बुराई तो कर सकती है कि हाँ कमी है इस वाले बजट में या इस वाले धन विधेयक में, पर कभी भी राज्यसभा सरकार को हटा नहीं सकती, मतलब लोकसभा ही उनको हटा सकती है, क्योंकि लोकसभा से ही सरकार बनी थी और अविश्वास जो प्रस्ताव है वो भी लोकसभा में ही आता है। देखिए मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ। भारत के संविधान में तीन निधियां बनाई गई हैं। निधि कौन? निधि ये किसी लड़की का नाम नहीं है, निधि का मतलब होता है फंड। फंड बनाए गए, तीन फंड बनाए गए। पहला है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया या संचित निधि कहते हैं उसे।
संचित निधि क्या होती है? संचित निधि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का मतलब यह है, इसमें सारा का सारा पैसा इसमें आएगा, सरकार की जितनी भी इनकम है वो इसमें आएगी, चाहे वो टैक्स से प्राप्त हुई हो चाहे वो गैर टैक्स से प्राप्त हुई हो, नॉन टैक्स से हो, सारा का सारा पैसा सरकार का इसमें से आएगा। सरकार सारा का सारा खर्चा जो करेगी वो इसमें से करेगी, परंतु, परंतु इसको अप्रूव करवाना पड़ेगा आपको, इसको लोकसभा से पास करवाना पड़ेगा, संसद से पास करवाना पड़ेगा, लोकसभा राज्यसभा से कि भाई हमने इतना पैसा खर्च कर दिया। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश में, consolidated fund of India, consolidated fund of India. दूसरा होता है आकस्मिक निधि। आकस्मिक निधि या इसे इंग्लिश में कहा जाता है कंटिजेंसी फंड। कंटिजेंसी फंड में यह है कि कोई बिल्कुल ही कुछ इमरजेंसी हो जाए, कहीं बाढ़ आ गई, कहीं और कुछ बात हो गई, तो आकस्मिक निधि होती है। और जैसे हम लोग घर में कुछ 500, 1000, 2000 रुपये बचा करके रखते हैं ना, या कोई हारी बीमारी हो जाए, कोई परेशानी हो जाए, तो पैसा काम आ जाए। इसी प्रकार से 500 करोड़ रुपए आकस्मिक निधि में रहते हैं, ठीक है, आकस्मिक निधि में रहते हैं, कंटिजेंसी फंड में रहते हैं। अब क्या होगा, जैसे भी मान लीजिए कि कोई इमरजेंसी आ गई, अब पैसे चाहिए, अब पैसे कैसे निकलवाओगे, तो पैसे इसकी जो जिम्मेदारी होती है वो राष्ट्रपति जी की होती है, ठीक है, राष्ट्रपति जी के अंडर में ये कंटिजेंसी फंड होता है, परंतु राष्ट्रपति जी के आधार पर राष्ट्रपति जी ने जिम्मेदारी जो सौंप रखी है वो वित्त सचिव को सौंप रखी है। तो जो फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो सचिव होता है, सेक्रेटरी जो होता है, वो सचिव क्या करता है, हस्ताक्षर कर देता है और उससे आप जितना फंड होता है वो निकलवा निकलवा लेते हैं। और जब भी फिर सदन वापस बैठता है तो फिर वापस क्या होता है कि संचित निधि में से, कंसोलिडेटेड फंड में से निकाल करके आप 500 करोड़ रुपए उसमें डाल देते हैं। जैसा यह बिल्कुल हमारे घर की तरह है, ठीक है, जितनी भी इनकम आई सब कुछ आई, चल रहा है सब कुछ, ठीक है, उसी से चलेगा, उसी से सब कुछ होगा, और थोड़ा बहुत पैसा 5,000 10,000 रुपए अलग से निकाल करके रखते हैं। अब क्या हुआ, कुछ काम आ गया, हमने निकाल लिए, पैसे इस्तेमाल कर लिए, फिर जैसे पैसा आया, इनकम आई घर में, उसमें पहले पैसे जोड़ दिए, भाई ये तेरे 2000, इसमें 5000 तो घर में रखा करो ही एक्स्ट्रा, तो वो रखे हुए उसमें ऐड कर दिए। तीसरा होता है बेटा लोक निधि, या जिसे पब्लिक फंड कहा जाता है। लोक निधि में पूरा का पूरा जनता का पैसा है, वैसे सारी जगह जनता का ही। लोक निधि में मतलब आपने बहुत सी बार सुना होगा सरकार पीएफ काट रही है, प्रोविडेंट फंड कहते हैं इसे, सरकार पीएफ काट रही है, ठीक है। अब पीएफ क्या होता है कि भाई मेरी सैलरी है, इसमें से क्या है कुछ परसेंट काट लेगी सरकार। जैसे मान लीजिए मैं 50,000 कमा रहा हूं, 2000 सरकार काट लेगी और उसमें 1000, 1500, 2000 सरकार मिला देगी, तो 4000 हो गए, और जिस दिन मैं रिटायर होऊंगा तो वो मुझे दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार जो लोक निधि है वो, अब परमिशन जनरली इसमें तो चाहिए ही चाहिए, लोक निधि के लिए आपको संसद से अप्रूव कराने की जरूरत नहीं है, कंटिजेंसी फंड से भी नहीं होगी क्योंकि वो वित्त सचिव द्वारा पास, वित्त सचिव साइन कर देंगे और उनको मिल जाएगा। तो इस संचित निधि में तो आपको संसद से पारित करवाना ही पड़ेगा। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों है, कि भाई ऐसा क्यों, ये काम लोकसभा के पास ही क्यों, राज्यसभा के पास क्यों नहीं?
राज्यसभा को जनता नहीं बल्कि विधायक चुनते हैं, अतः संविधान ने राज्यसभा को लोकसभा के बराबर शक्तियां नहीं दी। देखिए मैंने क्या कहा है कि लोकतांत्रिक देश जो है उसमें जनता सर्वोपरि होनी चाहिए, जनता सबसे इंपॉर्टेंट है। अब जनता जो चुनती है वो लोकसभा के नेताओं को चुनती है, लोकसभा के नेताओं को चुनती है, तो केंद्र में तो ये ज्यादा पावरफुल है, और राज्य में जब हम बात करते हैं स्टेट में तो ये विधानसभा के नेताओं को चुन रही है, विधानसभा विधान परिषद वालों को नहीं चुन रही। विधान परिषद को डायरेक्ट जनता नहीं चुनती है, वो एक अलग प्रोसीजर चलता है उसके लिए, विधानसभा के नेताओं को चुन रही है। तो जनता जिनको चुन रही है वही फैसले लेने चाहिए, ठीक है, वो फैसले वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होने चाहिए ना। मैंने कार्यपालिका में भी आप लोगों को बताया कि अधिकारी जो आईएएस अधिकारी, आईपीएस अधिकारी होते हैं वो ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं, बहुत ज्ञानी होते हैं, परंतु जो फैसला सुनाने का जो फाइनल डिसीजन होता है कि भाई यही होगा देश में, वो तो नेता ही सोचता है। क्यों सोचता है नेता? क्योंकि भैया जनता ने उसको चुना है और जनता ने जिसको चुना है वही महान है और उसी के ही साथ हमें चलना है। जो अधिकारी है उससे राय मशवरा ले लिया जाएगा, अधिकारी की सारी बात मान ली जाएगी, परंतु उस पर पूरा सोच विचार कर करके जनता के सामने क्या लेकर के जाना, जनता को क्या बताना, वो नेता ही तय करता है। संविधान द्वारा अपनाई गई लोकतांत्रिक व्यवस्था जनता के पास अंतिम शक्ति है। तो जनता के पास अंतिम शक्ति है, जो लास्ट पावर एंड सबसे जो पावरफुल है वो जनता है। जनता से बड़ा, जनता से पावरफुल कुछ भी नहीं है। इस तर्क के अनुसार में जनता के द्वारा प्रत्यक्ष विधि से निर्वाचित प्रतिनिधियों के पास से सरकार को हटाने और वित्त पर नियंत्रण रखने की शक्ति होनी चाहिए। तो इस तर्क के अनुसार इसी अगर रीजन और इसी आइडिया को अगर हम लोग आधार बनाते हैं तो देखते हैं कि जनता के द्वारा जो प्रत्यक्ष विधि से डायरेक्टली जनता ने जिनको चुना है, जिनको निर्वाचित करा है, उनके पास सरकार को हटाने की, ठीक है, क्योंकि सरकार का गठन भी लोकसभा के कारण ही हो रहा है, सरकार का गठन भी लोकसभा के कारण ही हो रहा है, और सरकार को हटाने, उसको बनाने और वित्त पर नियंत्रण रखने का जो नियम कंट्रोल होना चाहिए वो उन्हीं के पास होना चाहिए जिनको जनता ने डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया है। नोट, इसके अतिरिक्त सामान्य और संवैधानिक विधेयकों को पारित करने, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने तथा उपराष्ट्रपति को हटाने आदि के संबंध में लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियां समान हैं। देखिए अब बाकी एक थोड़ा सा सरकार को हटाने और धन विधेयकों के मामलों में देख लो, बाकी सब में सामान्य हो संवैधानिक विधेयक हो, लोकसभा राज्यसभा दोनों बराबर है। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाना, उपराष्ट्रपति जी को हटाना, इनके संबंध में शक्तियां ऑलमोस्ट बराबर है। उपराष्ट्रपति जी का प्रस्ताव जो जारी करेगी वो राज्यसभा करेगी। लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियां समान है। अब जैसे कुछ पावर्स स्पेशल लोकसभा को दिए तो कुछ राज्यसभा को भी दिए, परंतु लोकसभा थोड़ी बहुत पावरफुल है। क्यों पावरफुल है? क्योंकि वहां पे जनता ने डायरेक्टली उन प्रतिनिधियों को चुना है और जनता ही सबसे पावरफुल और जनता के हिसाब से देश का शासन होता है। ओके, तो आज अपना इतना ही। आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।